तो आज हम बनाएँगे पुरानी सलवार से प्लाजो और इसको बनाना बहुत ज़्यादा आसान है। जैसे कि देखिए मेरे पास ये गरम पुरानी सलवार है और इसकी जो मूरी है ना बहुत ही बड़ी बड़ी है और प्लाजो का आजकल वैसे भी फैशन चल रहा है तो इसकी मूरी मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है। पहले इन मूरियों का बहुत ही रिवाज चला था, तो मैं सोच रही हूँ इसको, इस सलवार को फिर से रीयूज़ किया जाए। और सबसे पहले इसकी मूरी को सलवार से मैंने अलग कर लिया है और उसके बाद फिर हम इसकी बेल्ट को सलवार से अलग करेंगे। यहाँ पे बेल्ट को आप उधेड़ भी सकते हैं, पर उधेड़ने का झंझट मुझे बहुत बुरा लगता है, तो मैंने इसको देखिए यहाँ से कट कर लिया है। अगर आप भी कट करोगे तो ध्यान से इसको कट करिएगा, इधर आगे पीछे जो है हमारी कटिंग नहीं जानी चाहिए, एकदम से बराबर से इसको हमने यहाँ पे कट कर लेना है। और सलवार से बहुत ही आसानी से प्लाजो जो है वो बना सकते हैं। तो ये देखिए बेल्ट को अब मैंने निकाल लिया और यहाँ से जो इसका नेफा है ये भी हमने बाद में अच्छे से उधेड़ लेना है। तो ये देखिए ये काफ़ी खुली अब हो गई, इसकी प्लीट्स जैसे ही निकलती है या प्लीट्स जो है हमने निकाल लेनी है। यहाँ से भी इसको देखिए इस तरह से हम उधेड़ लेंगे। अगर आपका कपड़ा जो है पतला सा है ना तो आप ध्यान से ये काम करिएगा। तो ये देखिए पूरा इसको अब मैंने उधेड़ लिया है। अब हमें इसमें प्रेस कर लेना है ताकि अच्छे से जो है हमारी कटिंग हुई। और ये देखिए जो बेल्ट है इसमें से भी नेफा हमने यहाँ से निकाल लेना है। तो सलवार में देखिए प्रेस मैंने कर लिया और इस तरह से इसको डबल करके रख लिया है। बेल्ट का यूज़ हम तभी करेंगे जब हमें ज़रूरत पड़ेगी, पर इसमें बेल्ट की ज़रूरत हमें नहीं पड़ने वाली है। अगर आपकी लेंथ ज़्यादा ही कम हो जाए तो आप इसमें यूज़ फिर नीचे कर सकते हैं। यहाँ से मैंने सत्रह इंच रख के नीचे को सीधी मैंने कटिंग कर ली है। सत्रह इंच मैंने इसलिए लिया है क्योंकि दस इंच की ये हिप है और इसमें तीन इंच हमने लूजिंग देनी है और उसके बाद फिर आसन के लिए भी आगे को हमें चाहिए तो तीन इंच आसन। तो इस तरह से आगे का यही कपड़ा हम यहाँ पे देखिए रखेंगे और हमारी जो लेंथ है वो प्लाजो की पूरी अब यहाँ पे हो चुकी है। तो अब देखिए इस प्लाजो को कट करते हैं। तो देखिए यहाँ से मैं इस तरह से नाप रही हूँ और ये पूरी लेंथ जितना मुझे चाहिए उतनी ये हो चुकी है। और अगर आपको ज़रूरत पड़े तो हमारे पास देखिए इसमें से भी कपड़ा बचेगा और साथ में जो बेल्ट है वो भी अभी एक्स्ट्रा हमारे पास है। तो यहाँ पे मैंने दस इंच का पोंचा पहले ले लिया है, तैयार मुरी जितनी रखनी होगी हम रख लेंगे। और यहाँ से सीधा इसको देखिए इस तरह से कट हम कर लेंगे। और ये जो जोड़ हमारा आता है तो देखिए सलवार है तो आपकी कुर्ती भी होगी, तो कुर्ती में फिर ये दिखता नहीं है क्योंकि ये हिप की साइड को हमारा ये जोड़ आएगा इसलिए। अब देखिए अब प्लाजो की कटिंग कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैं ले रही हूँ इसमें हिप और ये दस इंच है, हिप का फोर्थ पार्ट। अब नीचे को जो है इस तरह से हमने इसको लाइन ड्रॉ कर लेनी है और यहाँ पे ले लेना है आसन। तो पंद्रह इंच का आसन यहाँ पे हमने ले लेना है। आप चौदह का लेना चाहो, वो प्लाजो के साइज़ के हिसाब से होता है कि आप एक्सेल का बना रहे हो डबल एक्सेल में डबल एक्सेल साइज़ का ये प्लाजो बना रही हूँ। तो आसन की गुलाई देखिए हमने दे ली, मूरी से इस तरह से आसन को हमने मिलाना है और अब प्लाजो को हम कट कर लेंगे। तो यहाँ से देखिए पहले आसन से इसको हम कट कर लेंगे। आपको मैं फिर से बता दूँ, ये वाला जोड़ जो है हमारा कुर्ती के नीचे ही आएगा, क्योंकि आधा तो इसमें इलास्टिक में ये मुड़ जाएगा दो इंच और फिर बिल्कुल दिखेगा नहीं। तो इधर से भी देखिए हम पहले कट कर लेंगे, अब हम प्लाजो को सिलेंगे। तो देखिए इस तरह से कटिंग हमारे प्लाजो की हो चुकी है और जो भी एक्स्ट्रा इसमें कपड़ा था वो हमने साइड में कर लिया, क्योंकि सलवार में बहुत ज़्यादा कपड़ा होता है। तो सबसे पहले जब इसको हम सिलेंगे तो यहीं से सिलेंगे, इस तरह से देखिए इसको सिल लेंगे। और देखिए इसको मैंने सिल लिया है। अब देखिए आसन में हम ऐसे सिलाई लगाएंगे, दूसरे साइड का आसन भी इसमें यहाँ पे स्टिच कर लेंगे। अच्छी खुल जो खुली जो है हमारी प्लाजो इसमें बन रही, कोई भी कंजस्टर प्लाजो नहीं बनती है और सच में फ्रेंड्स बहुत अच्छी प्लाजो जो है ये बनती है। नीचे से मूरी को सिंपल हम इस तरह से फोल्ड कर लेंगे और लेंथ आप अपने हिसाब से प्लाजो को रख लीजिएगा। तो देखिए इस तरह से देखिए आसन में सिलाई लगा के इलास्टिक लगा लिया है, ये आप देख सकते हो। मूरी को भी देखिए मैंने फोल्ड कर लिया है, सिंपल देखिए इस तरह से मूरी को फोल्ड कर लेंगे। अब हम जितना हमें मूरी रख को रखनी है आठ इंच की, तो मैंने रखी है आठ इंच की और फिर इस तरह से एक सिलाई लगा के हमारी सलवार से देखिए बहुत अच्छी प्लाजो बन के तैयार है। अगर आपको मेरा यह आइडिया अच्छा लगा होगा तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए और वीडियो में फर्स्ट बार विजिट कर रहे होगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।